और next questions what is the difference between string in C language and Java C language के case में just string को represent करना possible by using array of characters terminated by null जबकि Java के case में string को represent करेंगे using simply objects of string class means C language करना string के do it by using in the form of array और array of characters like a care or character array initializing some string as ABC C language के अब करेंगे इसमें जब आपको इस्तिंग करेंगे तो इस्तिंग इस्तिंग करेंगे किस फिर्म होगे इन दा form of array of characters terminated by नल अबने string में फिलिए के लिए न के रेक्टर असान की देना and characters के respect में total memory space इने characters के लिए लुगीड होगा and plus one because C language के इस्तिंग अल्वे टर्बिनेट के से होगे always terminated by नल प्लस एसरे को नेम दो गए जाए जाए जावा के किसमें जावा के किसमें इस्तिंग किस फिर्म में इस टैड़ सी ही पार इस टिंग कॉंस्टेंट पूल में सेपरेट ऑब्जेट की दो एक विदिकांटेंट अस एस अविस है इस पोज़ेंग दिए इस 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 लेंगवे जिए जावा वन वो तिंग दिए इस्टिंग कर दिए इस्टिंग में सा एरे के फिर्म नोच एंटें परॉसेस के इस परम नोच पॉइंटर को वाइबा आपकुल नहीं जावाएं उन्ली इंडेक्षेस के फिर्म मनेप्र करना पॉइंटर्स प्लाइपसी लेंग्वेज करने स्टिंग को तुन के किसी इन्दीविडिविट्र कारेक्टर्स को जब पॉष्वल लेकिन जब जब कि ज्वावा की किश्व में Strings आए Strings are immutable Objects in Java Therefore we are not able to changing contents of the existing string objects ज्वा कि नना घराप आपने एक बर String object get कर लिया जहाना । existing existing object में कि CV type को कोई Modify करना है Changes करना पॉष्वल नहीं विक जब भी कोई चैन्जिस पर फॉंकर हो दान चैन्जिस के रिस्पेक्ट में अभी टाइम नियू अब्जेट कंस्ट्रक्ट होगा इंसाइड ही पेरिद इस तर डिफरेंस विद भी इन इस ट्रिंग इन सी इन इस ट्रिंग इन जावा